श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारे, हे नाथ नारायण वासुदेवो। बोलिए श्री कृष्ण भगवान की जय। आज भीष्म पंचक का महत्व बताते हैं। भीष्म पंचक व्रत पांच दिन का होता है। यह कार्तिक शुक्ल एकादशी से यानी कि देवउठान एकादशी से प्रारंभ होकर के कार्तिक की पूर्णिमा तक पांच दिन तक चलता है। कार्तिक महीने का स्नान करने वाली माता बहनें और पुरुष इस व्रत को निराहार रह करके करते हैं। इस व्रत करने का विधान इस प्रकार है। ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र से भगवान श्री कृष्ण की पूजा की जाती है। पांच दिनों तक लगातार घी का दीपक जलाना चाहिए। ओम विष्णवे नमः स्वाहा इस मंत्र से घी, तिल और जौ की 108 आहुतियां देते हुए हवन करना चाहिए। अब भीष्म पंचक व्रत की कथा कहते हैं। महाभारत का युद्ध समाप्त होने पर जिस समय भीष्म पितामह सूर्य के उत्तरायण होने की प्रतीक्षा में सरसैया पर शयन कर रहे थे, तब भगवान कृष्ण पांचों पांडवों को साथ लेकर उनके पास गए। उपयुक्त अवसर जानकर युधिष्ठिर ने भीष्म पितामह से प्रार्थना की कि आप हमें राज्य संबंधी उपदेश देने की कृपा करें। तब भीष्म पितामह ने पांच दिनों तक राज, धर्म, वर्ण, धर्म, मोक्ष आदि का उपदेश दिया। उनका उपदेश सुनकर के श्री कृष्ण अत्यंत संतुष्ट हुए और बोले कि हे पितामह, आपने कार्तिक शुक्ल एकादशी से पूर्णिमा तक पांच दिनों में जो धर्म का उपदेश दिया है उससे मुझे मुझे बड़ी प्रसन्नता हुई है। मैं इसकी स्मृति में आपके नाम पर भीष्म पंचक व्रत स्थापित करता हूँ। जो लोग इस व्रत को करेंगे वे जीवन भर सब प्रकार से सुख भोग करके अंत में मोक्ष को प्राप्त होंगे। इस प्रकार से हे प्रिय सनातन धर्म बंधुओं, यह भीष्म पंचक व्रत और विधान और कथा कही है। जिन साधकों ने अब तक यह चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है उनसे सादर अनुग्रह है कि कृपया इस चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें। धन्यवाद। श्री कृष्ण भगवान की जय।